ऑलराइट तो दोस्तों, very very good morning to all of you. फिर से एक बार मैं Mitul Mehta आप सबका आज के इस सेशन के अंदर हार्दिक स्वागत करना चाहता हूं। कुछ ऐसे स्टॉक जो for the next five years आप लेके रख के आप छोड़ सकते हो, भूल सकते हो, वो सारी चीजें आज इस सेशन के अंदर हम देखने, सुनने, सीखने, समझने वाले हैं। तो एक स्टॉक है जिसका नाम है मैरिको। अगर 2022 से लेके अब तक मैं इस स्टॉक को देखूं तो एज सच स्टॉक ने कोई भी बहुत ही बड़ा प्राइस एक्शन यहाँ पे नहीं दिया। पहले हमें समझ में आया कि भाई एक बहुत ही अच्छा यहाँ पे सपोर्ट था और उसके बाद ये मेरा लास्ट एक स्विंग लो बना, इसके बाद मेरा जो स्टॉक है ऊपर गया। अगर मैं इसको लो कंसिडर करूं और ये टेक्निकली ये हायर लो है और टेक्निकली ये भी एक हायर लो है, तो even within a consolidation, consolidation के अंदर भी इसका जो ट्रेंड था that is a higher low. अब हायर लो ट्रेंड से आप मुझे एक बताइए कि ये स्टॉक का trend based on higher low क्या ये बुलिश है कि बेरिश है? Please write in a comment section, please write in a comment section आपके हिसाब से बेस्ड ऑन लो, जितने भी आपके स्विंग के लो बने उस स्विंग के लो के आधार पर क्या हम इसे कह सकते हैं कि ये बुलिश है या बेरिश है? वंडरफुल, आप सभी ने लिखा bullish, take my thumbs up, that is right answer. तो अगर हम लो देखें तो क्या है? बुलिश। लेकिन अगर हम इसका हाई देखें, ऑलराइट, अगर हम इसका हाई देखें तो हाई के अंदर आप में से कुछ लोग ये कह सकते हैं कि सर ये you know बुलिश तो मुझे नहीं लग रहा, लेकिन बेरिश भी नहीं लग रहा। ऑलराइट, तो हो सकता है कि हाई, अगर मैं जैसे मैंने लो यहाँ पे मैंने कंसिडर किए, अगर उस तरीके से अगर आप हाई कंसिडर करो तो maybe some of you will not say कि ये बुलिश है, लेकिन बेरिश तो मेरे हिसाब से कोई नहीं कहेगा। तो ट्रेंड एनालिसिस करने का ये भी एक तरीका है, ऑलराइट, और ये तरीका आपको आजमाना चाहिए। अगर ये समझ में नहीं आ रहा है किसी भी चार्ट में तो one of the simple thing, इस दुनिया की सबसे आसान चीज अगर आप कर सकते हैं तो वो है उस चार्ट को लाइन चार्ट में कन्वर्ट कर देना। देखो याद रखिए, जब भी किसी स्टॉक में आपको ट्रेंड समझ में ना आए, जब भी किसी स्टॉक के अंदर आप ट्रेड करना चाहते हो, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, आप you know swing trading आप करना चाहते हो, बॉटम फिशिंग करना चाहते हो, टॉप फिशिंग करना चाहते हो, आपको समझ में नहीं आ रहा है या आपको क्लैरिटी नहीं मिल रही है, इस दुनिया की सबसे आसान चीज अगर कोई है तो वो है उसको लाइन चार्ट में कन्वर्ट कर देना। मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि किसी भी स्टॉक को अगर आपने लाइन चार्ट के अंदर कन्वर्ट कर दिया ना, तो आपको नेचुरली, देखो आपको क्या आता है ये मैं नहीं जानता, लेकिन मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि जिस चार्ट में आपका कॉन्फिडेंस लेवल लो है, अगर आपने उसको लाइन चार्ट कर दिया, in just fraction of seconds आपको सारी चीजें क्लियरली दिखने लगेगी, आपको सारी चीजें समझ में आएगी। और इस प्रोसेस को कहते हैं क्लस्टर रिमूविंग। 2022 का लो यहाँ था, 2023 का लो यहाँ था, एंड 2024 का जो लो है वो यहाँ पे है। यानी ईयर ऑन ईयर जो आपके लो है ये अप जा रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं, मतलब higher low, yearly higher low आप इसे यहाँ पे कह सकते हैं। तो ये 2023 के हाई के पास कंसोलिडेशन यहाँ पे किया। आई कैन से दैट के प्रीवियस ईयर का हाई जो स्टॉक है ये ब्रेक करने की मैं कोशिश ये जो स्टॉक है ये कर रहा है। अगर ये स्टॉक का प्राइस गिरा, ये जो लेवल होगा this will be a level for accumulation. यहाँ पे दो strategy मेरी एक साथ चलेगी, एक होगा यहाँ पे स्टॉक एसआईपी एंड दूसरा जो होगा that is my lump sum buy. अब दूसरा जो स्टॉक यहाँ पे लेते हैं that is a Tech Mahindra. तो देखो यहाँ पे ये जो चार्ट आप देख रहे हो this is a comparison between nifty candlestick जो आप यहाँ पे देख रहे हो that is your nifty and ये सारे जो लाइन आप देख रहे हो ये है आपके सेक्टर्स। तो आप देख सकते हो कि in the year two, in the year 2024 एक सेक्टर जिसने बिल्कुल भी परफॉर्म नहीं किया, इनफैक्ट nifty से ये ऑलमोस्ट 2% अंडर परफॉर्मेंस ये यहाँ पे दे रहा है, which is called IT. Tech Mahindra stock अगर हम देखें, अगेन आईटी सेक्टर में ग्रोथ वाला स्टॉक है, बड़े अच्छे रिटर्न इसने पिछले साल में एक इन्वेस्टर्स को दे के रखे। तो अगर आप यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट अगर आप यहाँ पे लगा दो तो the stock is right now trading at approximately 50% का रिट्रेसमेंट। तो 50% के रिट्रेसमेंट से जब कोई स्टॉक ब्रेकआउट करता है तो कहा जाता है कि उसमें एक नया ट्रेंड या एक नया स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ रैली यहाँ पे आ सकता है। The first target is 2390, तो माय रिटर्न वुड बी 74% कि अगर मुझे ये स्टॉक परचेस करके रखना पड़े, थोड़ा सा मुझे यहाँ पे डर लगेगा, लेकिन अगर एक बार मैंने अगर ऐसा कोई स्टॉक पकड़ लिया और अगर 2 साल के अंदर ऑलमोस्ट 4 गुना अगर होता है तो क्या ये एक अच्छी strategy है या नहीं? Please no, please let me know in a comment section. Arihant M cube 3.0 के अंदर एक नया अध्याय यहाँ पे शुरू होने जा रहा है। हम कुछ नई strategy, advance strategies, powerful strategies, highly result oriented strategies and high return yield strategies जो है हम उसको यहाँ पे अनफोल्ड हम करने वाले हैं। कुछ ऐसे stocks आपके साथ शेयर करेंगे if you join us in Arihant M cube 3.0। और मैं जितने भी ट्रेड में करता हूँ ना अरिहंत एम क्यूब में, मैं सीना तान के, मैं सीना ठोक के मैं करता हूँ भाई साहब, मैं ओपनली मैं बोल के मैं करता हूँ कि भाई साहब मैं ये ट्रेड ले रहा हूँ। तो अगर आप मेरे लाइव ट्रेड देखना चाहते हो, अगर आप मेरा ओपन ट्रेड अकाउंट जो है उसको आप देखना चाहते हो, आप मेरे साथ ट्रेड करना चाहते हो, आप अगर मेरे साथ ALGO में अगर आप काम करना चाहते हो, तो आपको एक काम करना है, you need to join us in Arihant M cube 3.0। आपका जो कैपिटल है it should be minimum 3 lakh. तो आपको बस एक काम करना है, कमेंट सेक्शन में अरिहंत लिख के मैसेज कर दीजिए, my team will get back to you and they will give you all the information. और हाँ, अदरवाइज आप हमारा जो व्हाट्सअप नंबर है आपको शायद यहाँ पे दिख रहा होगा, ये जो व्हाट्सअप नंबर है इसमें अरिहंत लिख के मैसेज भी दीजिए, my team will get back to you and they will give you all the information. तो टेक महिंद्रा एक ऐसा स्टॉक, अगेन ये जो स्टॉक है मैं कल परचेस में करने वाला हूँ अपने पर्सनल अकाउंट के अंदर, और ये जो स्टॉक है इसने एक रिसेंटली बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया। Let me just try to share you another stock which is L and T, कि इस स्टॉक के अंदर पैटर्न एम और पैटर्न डब्ल्यू जो है ना वो बहुत ही अच्छे वर्क करते हैं। ऑलराइट, जैसे आप देखोगे pattern W working very well, pattern M working very well, pattern M working very well. Recently अगर हम देखें तो ये जो स्टॉक है ये 2004 जनवरी उसी प्राइस के पास ये ट्रेड कर रहा है। इनफैक्ट बीच में दो से तीन बार इसने निगेटिव रिटर्न दिया था। लमसम BUYING तो मैं मंडे को मैं करने ही वाला हूं, उसका वन ऑफ द रीजन ये है कि यहाँ पे ये जो स्टॉक है ये 39 के एमए को ये क्रॉस करने वाला है। और आप देखोगे जनवरी में अगर आप देखोगे या इवन उसके पहले भी अगर आप देखोगे तो ये जो स्टॉक है ये 39 ईएमए को कुछ अच्छी तरीके से रेस्पेक्ट ये करता है। अब यहाँ पे इसके अंदर और एक पैटर्न है, यहाँ पे एक पैटर्न बना रहा है which is called a widening triangle. अब इसके अंदर मान लीजिए आपको टारगेट रखना है, सिंपल ये जो लास्ट वाला जो स्विंग है इसके ऊपर अगर आप फिबोनाची लगा दो to a level which is called a 4380, अगर सीएमपी से 4380 अगर आ जाता है तो ये रिटर्न होगा 24% का। And one of my favourite stock, और इस स्टॉक के अंदर तो भाई साहब मेरा दिल और जान सब कुछ इस स्टॉक के अंदर बसा पड़ा है। And the name of that stock is Titan. ये देखो इसके अंदर ऑलरेडी मैंने सारे लेवल मैंने प्लॉट करके रखे हैं। एंड टाइटन एक ऐसा स्टॉक है, इस स्टॉक के ऊपर मैंने Telegram कम्युनिटी जो फ्री वाली कम्युनिटी है उसके ऊपर मैंने बहुत बार मैंने ऑलरेडी बताया। अब देखो एक तो ये वाला जो एरिया है आप कह सकते हो कि इट्स अ कंसोलिडेशन एरिया। अगर ये वाली कैंडल को अगर हम छोड़ दें तो इसी एरिया के पास इसने एक लो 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 एंड लो इसने बनाए and finally the stock is about to cross इसका ये resistance level. I am waiting for the stock to give me a small confirmation about 3460। Dipesh ji कह रहे हैं पीआई इंडस्ट्रीज रह गया। पीआई इंडस्ट्रीज अगर आप देखोगे देखो बहुत ही जबरदस्त कंसोलिडेशन। ये जो स्टॉक है इसमें इमीडिएटली कुछ यू नो ट्रेड का कंफर्मेशन नहीं है। ये जो स्टॉक है अभी आपको एक श्रिंकिंग वेज पैटर्न आपको दिखा रहा है। सो होपफुली मैं ये उम्मीद कर रहा हूँ कि जो स्टॉक है ये बहुत जल्दी एक लाइफ टाइम हाई को भी क्रॉस करेगा। अगर आप इसका ए आर देखें तो 2021 का जो इसका हाई था उसी प्राइस के पास ये ट्रेड कर रहा है। अब तक ये स्टॉक का जो ए आर है as compared to the high of 2021, it is very very negligible. तो आज इस सेशन के अंदर दोस्तों मैंने आपके साथ शेयर किए ये पांच स्टॉक जिसके अंदर मैंने अपने हिसाब से डिटेल में आपको डिस्कशन मैंने किया, एनालिसिस करके मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन बताई। आज इस सेशन के अंदर आप लोग आए, जुड़े, मुझसे मिले, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Let's see on the next session. Till then take care of your hard earned money and जय हिंद।